हम लोग पीछे पड़े हैं पैन इंडिया मूवीज के, लेकिन फिल्म बनाने वाले ऑडियंस से भी दस कदम आगे चलते हैं। एक ही फिल्म में दो दो पैन इंडिया कैसे? सलमान खान विद rajnikanth, ये न्यूज़ सोशल मीडिया पे सुबह से वायरल हो रखी है। अरे कुछ लोग तो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गए, Salman versus Rajnikanth versus Ranveer Singh. और इस पूरे प्लान का मास्टरमाइंड कौन? वो जिन्होंने एस आर के का कमबैक ऐसा करवाया कि शायद अब जब तक बॉक्स ऑफिस रहेगा jawan के बिना कभी पूरा नहीं होगा। दूसरों का कमबैक तो बहुत करवा लिया, लेकिन अब डायरेक्टर atlee खुद वापसी करने के लिए बॉम्ब नहीं न्यूक्लियर बॉम्ब ढूंढ रहे हैं। तो कितना सच कितना झूठ है इस salman vs rajnikanth वाले प्रोजेक्ट में? जवाब सिर्फ इतना सा है, सपनों से बाहर निकलिए, असली दुनिया आपको बुला रही है। अभी कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, atlee ने एक कहानी लिखी है full action thriller in mass style, जिसका फेस salman khan ऑलमोस्ट 99% कंफर्म समझो। खूब अच्छे से उस न्यूज को मार्केट किया गया और सलमान कैसे आफ्टर टाइगर थ्री सिर्फ साउथ डायरेक्टर्स के साथ काम करने पे फोकस कर रहे हैं पता चल गया। पहले sikandar, उसके बाद बुल और फिर ये atlee के साथ super duper mass cinema. Boss, इससे बेस्ट न्यूज शायद कोई दूसरी नहीं हो सकती for salman khan fans. But यहीं पे आप धोखा खा गए। salman khan सिर्फ कमबैक नहीं करना चाहते, वो तो हर कोई कर सकता है, कोई भी छोटा बड़ा एक्टर। salman khan एक्चुअली में सिर्फ bollywood नहीं पूरे इंडियन सिनेमा को दिखाना चाहते हैं कि स्टारडम का सही इस्तेमाल करना किसको बोलते हैं। और इसीलिए अंदर की खबर ये है कि atlee वाला प्रोजेक्ट salman khan करेंगे तो जरूर, लेकिन सिर्फ इस शर्त पे कि उनके सामने विलन हीरो की टक्कर का होना चाहिए। ये एकदम कॉन्फिडेंशियल चीज बता रही हूँ मैं आपको। टाइगर थ्री या फिर किसी का भाई किसी की जान और इवन रेस थ्री, सलमान एंड उनकी टीम एक चीज पे हंड्रेड परसेंट एग्री करती है। ये सारी मूवीज इनके पीछे बॉक्स ऑफिस पे खराब परफॉर्म करने का सबसे बड़ा रीजन है सलमान का वन मैन शो। माने हीरो तो कहानी में आ गया और एंड में सबको हरा के जीत भी गया, लेकिन हीरो का चैलेंज उस लेवल का था नहीं जिसके लिए पब्लिक थिएटर आएगी। इन शॉर्ट ये लोग ऐसा प्रोजेक्ट ढूंढ रहे हैं जो कहानी वाइज salman khan को ऐसे प्रेजेंट करे जिसमें वो बाजीगर स्टाइल में क्लाइमेक्स को हार के भी जीत जाएं। बस इसी पॉइंट पे इस पूरी सिचुएशन में एंट्री होती है सन पिक्चर्स की, जिनको बताया जा रहा है एज प्रोड्यूसर वो सलमान विद atlee वाली फिल्म के लिए। लास्ट टाइम बताया था मैंने आपको, फिल्म अगर बनेगी तो उसका बजट इतना होगा जितने में दस पंद्रह मिड बजट नॉर्मल मूवीज बनके तैयार हो जाएंगी। माने पैसा पानी की तरह बहेगा, लेकिन atlee के सामने शर्त यह है कि उनका हीरो salman khan ही रहेगा। और अब इस शर्त का पार्ट टू सामने आया है। Thalaiva rajnikanth, yes yes yes, आग के बिना धुआं कभी नहीं उठता गुरु। और जो सोशल मीडिया पे आप देख रहे हो, सुन रहे हो, वो एक्चुअली में रियलिटी होने वाला है। सबूत है सन पिक्चर्स के साथ rajnikanth सर का धमाकेदार रीसेंट कोलैबोरेशन jailer, जिसने छह सौ करोड़ वर्ल्ड वाइड कलेक्शन से सबके होश उड़ा दिए। और शायद काफी कम लोग जानते होंगे jailer का सीक्वल भी बनने वाला है। माने Sun Pictures with Rajnikanth sir, ये कोलैबोरेशन काफी लंबा जाएगा। अब देखो, सच ये है कि हाँ, atlee एक मल्टी स्टारर फिल्म की प्लानिंग कर रहे हैं बहुत जोरों से, जिसमें ओरिजिनल एक्टर्स एस आर के और थालापति विजय को इमेजिन किया गया था। काफी बार लाइव स्टेज पे atlee ने खुद इस बात को अनाउंस भी किया था, लेकिन सपनों पे पानी फिर गया क्योंकि विजय सर ने मूवी से रिटायरमेंट ले लिया। फिर पता चला jawan का सीक्वल जो बहुत जोरों से atlee के दिमाग में घूम रहा था, एस आर के ने उसके लिए भी मना कर दिया, कोई फ्रेश कहानी पे काम करना चाहते हैं वो। ऐसे में atlee ने अपने ओरिजिनल सपने को दोबारा जिंदा करने का मन बनाया, जिसमें salman khan के सामने होने वाले हैं Rajnikanth. Yes yes, film 100% on है, 100% पॉसिबल है, all thanks to Sun Pictures और उनका रजनी सर के साथ स्पेशल रिलेशन। और जहां तक मुझे लगता है ये फिल्म अगर बनती है तो इसकी स्टोरी लाइन हॉलीवुड की famous film Batman versus Superman से इंस्पायर्ड हो सकती है। माने दो सुपर मास हीरोज एक दूसरे से भिड़ जाएंगे किसी गलतफहमी की वजह से और एंड में एक साथ मिलकर किसी सुपर विलन की बैंड बजाएंगे। और यहीं पे इस प्रोजेक्ट में एक्चुअली Ranveer Singh की एंट्री के दरवाजे भी खुल सकते हैं, जो फिल्म में लीड विलन का कैरेक्टर इजीली प्ले कर सकते हैं। इजीली इसलिए बोला क्योंकि बंदे ने पद्मावत में जो कांड किया था, अगर वो जैसे का तैसा रिपीट हो जाए एक बार फिर से इंडियन सिनेमा में रिकॉर्ड्स टूट जाएंगे। salman khan डे वन कम से कम 100 करोड़, rajnikanth डे वन कम से कम 150 करोड़, atlee डे वन और century easily, Ranveer Singh factor neutral audience attractor. Maths कमजोर है तो मैं जोड़कर बता देती हूँ, डे वन इस फिल्म का बिजनेस कम से कम 300 करोड़ प्लस तक जा सकता है और ये मजाक वाली बात बिल्कुल नहीं है। शायद आप समझ नहीं रहे हो, salman khan जब बुल और sikandar करने के बाद atlee के साथ rajnikanth के सामने खड़े हो जाएंगे ना भैया, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट चारों तरफ थिएटर्स स्टेडियम में बदल जाएंगे। पैन इंडिया नहीं, double pan India, Bollywood into Tamil cinema power boom. लेकिन एक चीज इस पूरे सपने पे पानी फेर सकती है, ईगो। किसका रोल कितना बड़ा होगा, किसका रोल कितना लंबा होगा, किसकी एंट्री पहले होगी, किसका एग्जिट बाद में होगा। अगर इस सबसे आगे बढ़कर डायरेक्टर atlee ऐसी फिल्म लिख देते हैं जो फैंस को अपने दोनों बड़े स्टार्स को एक साथ सेलिब्रेट करने का मौका देती है, तो फिर तैयार रहिएगा, इंडियन सिनेमा के सारे रिकॉर्ड्स बेकार हो जाएंगे, हिस्ट्री में गिर जाएंगे। Salman into Rajni into Atlee, ये नई फिल्म इंडस्ट्री लाएंगे। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.